प्यारे विद्यार्थियों, आप सबका दिन मंगल जाए। आज हम पाठ दो, फ़सलों के त्योहार में भारत के विभिन्न लोक कलाओं को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि लोक कला क्या होती है। भारत में अनेक जातियों व जनजातियों में पीढ़ी दर पीढ़ी चली आ रही पारंपरिक पारंपरिक कलाओं को लोक कला कहते हैं। ठीक है, पारंपरिक मतलब कि जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी उस चीज़ को अपनाती चली आती है, उसी कला को अपनाती चली आती है, उसको कहते हैं पारंपरिक। ठीक है, पीढ़ी दर पीढ़ी जो भी कला जो उसके दादा ने पिता से मतलब पिता ने दादा से ली, फिर दादा ने परदादा से, तो अपने पिता से ली, तो ऐसे ही पीढ़ी दर पीढ़ी उस कला को वो आगे कर मतलब आगे कन्वे करते चले जा रहे हैं, उसी को लोक कला कहते हैं। तो इसमें बहुत जो प्रसिद्ध हैं, जैसे मधुबनी है, इसके अलावा भी बहुत सारी लोक कलाएँ हैं जिनके बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले है मधुबनी चित्रकला, जो बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध चित्रकला है। ये चित्रकला जो जैसे चित्रकला रंगोली के रूप में विकसित हुई है, धीरे धीरे यह कपड़ों में, दीवारों में, कागज़ पर इसको मनाते हैं। ठीक है, तो जो घरेलू औरतें होती थी, वो कोई भी त्योहार होता था तो उस त्योहार को त्योहार में क्या करते थे, लोक कलाएँ अपने मनपसंद के डिज़ाइन बनाते थे, कोई आँगन में, कोई छतों में, कोई दरवाजों के आगे पे, तो इन्हीं को लोक कलाएँ कहते हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी चली आती हैं। ये उत्तराखंड का जो ऐपण लोक कला है, इसमें औरतें जो आँगन होता है उसमें चावल के आटा होता है उससे डिज़ाइन बनाती हैं तरह तरह के। ऐसे डिज़ाइन बनते हैं जैसे चित्र में है, शंख बनता है, लक्ष्मी चौकी, ये अलग अलग तरह के डिज़ाइन बनाते हैं चावल के आटे से, इसको ऐपण कहते हैं। ये कालीघाट पेंटिंग्स है जो बहुत पुरानी पेंटिंग शैली मानी जाती है, बंगाल के कालीघाट से ये उत्पन्न हुई थी। तो ये कपड़ों पे बनाई जाती है, इस इस पेंटिंग को कपड़ों पे बनाया जाता है। अब है फर्श चित्रकला, फर्श मतलब जो नीचे फ्लोर में बनाई जाती है, तो इसमें बहुत सारी चित्रकलाएँ हैं, जैसे रंगोली हो गई, राजस्थान की मांडना हो गई, उत्तराखंड की ऐपण हो गई, और उत्तर प्रदेश की चाकापूर्णा हो गई, बिहार में अल्पना और महाराष्ट्र में रंगोली। ये अलग अलग, तमिलनाडु में कोलम जो चावल के आटे से बनाई जाती है। तो अलग अलग राज्यों में जो फर्श होता है, आँगन होता है, उसमें अलग अलग तरह की चित्रकारी या, या लोक कलाओं के थ्रू मनाई जाती है, लोक कलाएँ मनाई जाती हैं। तो अलग अलग राज्यों में इनको अलग अलग नाम दिया गया है।
रंगोली तो आप जानते हैं, ये रंगोली फर्श में अलग अलग रंगों को लेकर बनाई जाती है और उसमें तरह तरह के विभिन्न प्रतीक बनाए जाते हैं, जो शुभ माने जाते हैं। दिवाली के समय या जो जब ओणम होता है, उस समय रंगोली बहुत ज़्यादा मनाई जाती है। ये आपकी राजस्थान की मांडना है। इस ढंग से, इस तरह से इसमें डिज़ाइन बनाया जाता है। ये भी फर्श फर्श चित्रकला है। ये जो चित्र है, ये मधुबनी चित्रकला है। जो मधुबनी चित्रकला है, वो मतलब उसमें जो चित्र हैं, वो बहुत रंगों होते हैं, उसमें बहुत सारे रंग होते हैं और उसमें मतलब जो ट्रायंगल है, त्रिभुज है, उसका बहुत यूज़ किया जाता है। कई तरह विभिन्न आकृतियों का यूज़ करके उस चित्र को बनाया जाता है। ये है पट्टचित्र कला, जो कपड़े पर बनाई जाती है ज़्यादातर और इसमें देवी देवताओं का चित्रण किया जाता है इस ढंग से। उनको एक प्रतीक मान दिया जाता है। ये उड़ीसा में बहुत प्रचलित है। ये है कलमकारी कलमकारी चित्रकला, जो कलम के थ्रू बनाई जाती है। तो ये आंध्र प्रदेश में इसमें बनाई जाती। कलमकारी कला का उपयोग साड़ी में किया जाता है और जो जातीय कपड़े होते हैं उसमें किया जाता है। ठीक है? तो इसमें क्या किया जाता है? जो महाभारत है या रामायण है, उन महाकाव्यों को दर्शाया जाता है। उनके किसी भी एक जो घटना घटी होती है, उस चित्र को उसमें दिखाया जाता है। तो ये आंध्र प्रदेश की बहुत प्रसिद्ध कलाकारी है। ये गौण चित्रकारी है। इसमें मतलब रेखांकित करके उसका चित्र को दर्शाया जाता है, कोई भी एक घटना को दर्शाया जाता है। तो इसमें जो जाति, जनजाति है, वो कोयले का, गोबर का, पत्ते का या मिट्टी के उपयोग से इस कलाकृति को करते हैं, विभिन्न लोक कलाओं को, इस शैलियों को। तो इस ढंग से इसको, जैसे आप चित्र में देख रहे हैं कि कोई एक पैटर्न नहीं है, उसका एक अलग अलग उसको रूप दे देते हैं। यह है वारली चित्रकला, जो त्रिकोण वर्गों जैसी होती है। इसमें जो शेप होते हैं, जो आकार होते हैं, उनका ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। और इसमें जैसे आप देख रहे हैं कि पूरा एक संपूर्ण नहीं बना रखा है, उसको एक बस उसको आकार दे रखा है, ठीक है। तो इसमें शिकार करने या त्योहार, नृत्य आप देख रहे हैं और घोड़ा किस ढंग से उसको दिखा रखा है।